सब्सक्राइब कीजिए b news चैनल को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बेल आइकन को भी दबाएं।
उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने महिलाओं की सुरक्षा को लेकर सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर जोरदार हमला बोला है। मायावती ने कहा है कि यूपी में भी बिहार जैसा घिनौना कांड हुआ है, लेकिन सरकार इस पूरे मामले पर लिपापोती करती नजर आ रही है। उन्होंने इस मामले में दोषी लोगों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की मांग की है। मायावती ने सोमवार को एक बयान जारी कर कहा कि भाजपा शासित राज्यों में जंगलराज है और कानून व्यवस्था की तरह महिला सुरक्षा एवं सम्मान भी भाजपा की प्राथमिकता में नहीं है। यह पूरे देश के लिए शर्म एवं चिंता का विषय है। उन्होंने कहा कि सरकार को बिहार की घटना से सीख लेते हुए फौरन ही अलर्ट हो जाना चाहिए था, लेकिन सरकार सोती रही। मायावती ने इस पूरे मामले में सरकार की संलिप्तता बताते हुए कहा कि सरकारी संरक्षण के बिना ऐसा अन्याय और घोर पाप संभव ही नहीं है, इसलिए उन अधिकारियों पर सख्त से सख्त कार्यवाही होनी चाहिए। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा ने सरकार के लोग अपने को कानून से ऊपर मानते हैं, जिसकी वजह से समाज का हर तबका दुखी व पीड़ित है और महिलाएं भी शोषण एवं आतंक का शिकार हो रही हैं। देवरिया बालिका गृह में सेक्स रैकेट का खुलासा, चौबीस लड़कियां व बच्चे मुक्त। मायावती ने अपने शासनकाल के दौरान हुई एक घटना का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि भाजपा की सरकारों को वह जमाना भी याद कर लेना चाहिए जब इलाहाबाद के एक गांव में महिला को नग्न कर घुमाने पर जिले के सबसे बड़े अधिकारी एसएसपी को ही निलंबित कर दिया था। ऐसे मामलों में सख्त से सख्त कार्यवाही जब तक नहीं की जाएगी, तब तक ऐसी घटनाएं नहीं रुकेंगी।